तो जब मैं नया नया Canada आया था ना, मैंने उसी टाइम पे ही अपनी इन्वेस्टमेंट्स करनी शुरू कर दी थी स्टॉक्स में, ईटीएफ्स में, क्रिप्टो में। और अब मुझे Canada में दो साल हो गए हैं, मेरा पोर्टफोलियो धीरे धीरे जो है बढ़ रहा है। उस टाइम पे मैं इन्वेस्ट करता था महीने के पचास डॉलर, साठ डॉलर, क्योंकि उस टाइम में मेरे पैसे कम होते थे, स्टूडेंट था तो पार्ट टाइम वर्क करता था और कॉलेज की फीस भी भरनी होती थी। लेकिन फिर जब मैंने फुल टाइम काम शुरू करा तो मैंने थोड़ी मंथली अपनी जो है इन्वेस्टमेंट की लिमिट बढ़ा दी और अब मैं अराउंड पांच सौ से सात सौ डॉलर पर मंथ इन्वेस्ट कर लेता हूँ, क्योंकि मेरी पढ़ाई खत्म हो गई है और मैं वर्क परमिट पे आ गया हूँ। इस वीडियो में मैं एक बिगिनर फ्रेंडली वे में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं पिछले मेरे दो साल की जर्नी, कौन से बेस्ट ऐप्स थे इन्वेस्टमेंट्स के लिए जो कि मैंने यूज करे, आ, कैसे आप जो है सेफली इन्वेस्ट कर सकते हो, आ, अगर आपको हाई रिस्क लेना है, अगर आपको सेफ खेलना है थोड़ा, ठीक है। और इसमें मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं, मैं आपको हर चीज अपने एक्सपीरियंस से बताने वाला हूं। तो एट the end आपको रिसर्च करके डिसीजन खुद ही लेना है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग चीजें बताने वाला हूं जो कि ज्यादा लोगों को पता नहीं होती। जैसे कि अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो और उसमें आपको प्रॉफिट होता है तो उस प्रॉफिट को टैक्स फ्री कैसे निकालना है, आपको अपना टैक्स सेव कैसे करना है, उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो अगर आप अभी इंडिया में हो या नए नए Canada आए हो या फिर आप एक स्टूडेंट हो या फिर इवन वर्क परमिट पे हो ना जिसने अब तक अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट नहीं करी है, अभी तक उसने आ, किसी स्टॉक में, ईटीएफ में, क्रिप्टो में या फिर इवन किसी भी एसेट में जो है इन्वेस्ट नहीं करा है, तो इस वीडियो को देखने के बाद डेफिनेटली आप स्टार्ट कर सकते हो। और सिर्फ वीडियो देख के बंद मत कर देना, ठीक है। एक्शन लेना, चाहे वो एक्शन कितना भी छोटा, वो मैं आपको बताऊंगा अभी फ्यूचर में इस वीडियो में आगे कि क्या क्या एक्शन आप ले सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं उन ऐप्स के बारे में, उन प्लेटफॉर्म्स के बारे में जो कि मैंने यूज करे और मुझे अच्छे लगते हैं। अब एक चीज यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं कि भाई मैंने किसी कंपनी से पैसे नहीं लिए हैं, this video is not sponsored, this video is not paid advertisement और प्रमोशन, ठीक है। मैं आपको सिर्फ वही चीजें बताने वाला हूं जो कि मैंने पर्सनली यूज करी और जो मुझे अच्छी लगती हैं। तो चलो यार अब पहले ऐप की बात करते हैं जो कि मैं यूज करता हूं स्टॉक्स में और ईटीएफ्स में इन्वेस्ट करने के लिए, और उस ऐप का नाम है Wealthsimple. अब ये ऐप मैं इसलिए यूज करता हूं क्योंकि इस ऐप में आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस या फीस नहीं देनी पड़ती इन्वेस्ट करने के लिए। मैंने जितनी बार भी अभी तक इस ऐप को यूज करी, ईटीएफ्स में इन्वेस्ट करा है ना, या स्टॉक्स में इन्वेस्ट करा है, कोई भी मुझे कभी कोई चार्ज नहीं लगा, ठीक है। तो इसलिए मैं ये ऐप यूज करता हूँ। इसके अलावा और भी काफी सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, आप वो भी यूज कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सारे प्लेटफॉर्म्स रिसर्च करो, आ, देखो कौन सा प्लेटफॉर्म बढ़िया है और आप वो यूज कर सकते हो। लेकिन स्पेसिफिकली मुझे ये प्लेटफॉर्म इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि देखो मैं जो है पचास पचास डॉलर महीने इन्वेस्ट करता था, ठीक है। उसमें भी अगर पांच पांच डॉलर की हर ट्रांजैक्शन पे फीस लग जाए तो नुकसान ज्यादा हो जाएगा इन्वेस्ट ग्रोथ की जगह, ठीक है। तो इसलिए मैं ये वाला प्लेटफॉर्म यूज करता हूँ, Wealthsimple करके ऐप है जो कि आप प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और इसके अंदर अपना अकाउंट बना सकते हो। अब मैं आपको ना डिस्क्रिप्शन में भी अपना एक एफिलिएट लिंक और एक कोड दे दूंगा। अगर आप ऐप को उस लिंक से डाउनलोड करके मेरा कोड डालते हो तो आपको ट्वेंटी फाइव डॉलर सीधा मिल जाएंगे अपने फर्स्ट Deposit पे, ठीक है। फिर से बता रहा हूँ, वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, I really like this app, तभी मैं इसको वीडियो में मेंशन कर रहा हूँ, ठीक है। अब इस ऐप के अंदर आप स्टॉक्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, ईटीएफ्स में भी इन्वेस्ट करते हो। ETFs basically collection of stocks होता है, ठीक है। एक बास्केट होती है, उसके अंदर काफी सारे स्टॉक्स होते हैं, तो उसको हम ईटीएफ कह देते हैं, ठीक है। ईटीएफ्स में भी कर सकते हो, स्टॉक्स में भी कर सकते हो, क्रिप्टो में भी कर सकते हो और साथ में सेविंग्स अकाउंट भी है इनका, ठीक है। तो आप इस Wealthsimple ऐप के अंदर अपना सेविंग्स अकाउंट भी खुलवा सकते हो और उसका फायदा ये होता है कि उसमें आपको फोर परसेंट एनुअल इंटरेस्ट मिलता है।
अगर आप यही कंपेयर करो किसी ट्रेडिशनल बैंक से, जैसे कि स्कॉशिया बैंक में मेरा अकाउंट है, टीडी बैंक में मेरा अकाउंट है, तो वो जो आपको सेविंग्स इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड करते हैं ना, वो करते हैं अराउंड 0.1%, 0.5%, ठीक है, एक परसेंट भी मुश्किल से पहुंचते हैं और यहाँ पे आपको चार परसेंट मिल रहा है, तो काफी अच्छी ग्रोथ हो जाती है। अगर आपके पास आइडल कुछ मनी रखी है लेकिन आपको वो स्टॉक्स में या हाई रिस्क एसेट्स में इन्वेस्ट नहीं करनी, तो आप सीधा उसको सेविंग्स अकाउंट में डाल सकते हो, ठीक है। इसलिए मैं ये वाला ऐप यूज करता हूँ। नेक्स्ट जो ऐप मैं यूज करता हूँ उसका नाम है नियो बैंक। अब नियो बैंक भी आपको फोर परसेंट इंटरेस्ट देता है सेविंग्स अकाउंट पे, इसलिए मैं इसको यूज करता हूँ। और मेरा तो भाई ये मानना है कि अगर आपके पास एक ट्रेडिशनल बैंक अकाउंट है, जैसे कि मेरा स्कॉशिया बैंक में अकाउंट है या फिर आपका किसी सीआईबीसी में अकाउंट होगा या किसी भी और बैंक में अकाउंट हो गया, ये हो गए ट्रेडिशनल जो बड़े बैंक्स होते हैं इनकी काफी सारी ब्रांचेस होती हैं। लेकिन एक आपको अकाउंट खुलवाना चाहिए एक ऑनलाइन बैंक में, क्योंकि ऑनलाइन बैंक की ना कुछ बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि आपको ऐप का यूआई काफी अच्छा मिल जाता है, आपको जो क्रेडिट कार्ड है उसमें ऑफर्स और कैशबैक काफी मिल जाते हैं, आपको जैसे मैंने आपको बताया सेविंग्स इंटरेस्ट रेट आपको काफी बढ़िया मिल जाता है। तो इस टाइप के आपको काफी सारे ऑफर्स मिल जाते हैं। इसलिए मैं तो रिकमेंड करूंगा कि जैसे नियो बैंक है, इस टाइप के बैंक में आप अपना अकाउंट खुलवा सकते हो। और इनकी ना इनके कैशबैक्स इतने बढ़िया होते हैं ना कि जब मैंने अकाउंट खुलवाया था मुझे सेवेंटी फाइव डॉलर्स मिले थे सिर्फ अकाउंट खुलवाने पे। I think अभी जो प्राइस चल रहा है ना वो अराउंड फिफ्टी डॉलर्स देते हैं ये अपना अकाउंट ओपन करवाने पे। अगर आप किसी के भी लिंक से साइन अप करो तो मैं अपना डिस्क्रिप्शन में एफिलिएट लिंक डाल दूंगा, उससे अगर आप साइन अप कर दो तो आपको फिफ्टी डॉलर्स अपने अकाउंट में मिल जाएंगे, ठीक है। तो हाँ, Wealthsimple और नियो बैंक दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये ऐप भी मैं इसलिए यूज करता हूँ क्योंकि इसमें आपको क्रेडिट कार्ड्स में काफी अच्छे ऑफर्स मिल जाते हैं, better than any other you know traditional bank. तो क्रेडिट कार्ड के ऑफर्स बढ़िया है, ऐप का यूआई काफी अच्छा है और साथ में जो है फोर परसेंट सेविंग्स इंटरेस्ट rate मिल जाता है, ठीक है। यही मेन फीचर है, इसलिए मैं ये दोनों ऐप्स यूज करता हूँ बेसिकली अपना सेविंग्स और इन्वेस्टिंग के लिए। अब बात करते हैं कि आपके पास क्या क्या ऑप्शंस हैं एज एन international student, या फिर अगर आप वर्क परमिट पे हो तो आप किन किन चीजों में इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। सबसे सेफेस्ट से हम सबसे रिस्की ऑप्शन की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे सेफ में हमारे पास आ जाता है भाई, जैसे मैंने आपको बताया savings account, four percent interest rate, ठीक है, ज्यादा कुछ बुरा नहीं है। अगर आप इवन कंपेयर करो कि आपके पैसे अकाउंट में पड़े हुए हैं ऐसे, ठीक है, मान लो मेरा स्कॉशिया बैंक में अकाउंट है, उसमें मैंने सेविंग्स अकाउंट में तीन चार हजार डॉलर रखे हुए हैं, तो उसका फायदा नहीं है क्योंकि उससे मुझे इंटरेस्ट रेट बहुत लो मिल रहा है। इससे अच्छा मैं वो पैसे जो है अपने Wealthsimple या अपने नियो बैंक में ट्रांसफर करूंगा जहां पे मुझे चार परसेंट एनुअल इंटरेस्ट मिलता है। और ये इंटरेस्ट जो है ना मंथली आपके अकाउंट में आता है कि मतलब जो भी इस महीने का इंटरेस्ट बना वो मेरे अकाउंट में महीने के एंड में आ जाता है। तो वो चीज मुझे काफी अच्छी लगती है, ठीक है। अगर आपको सेफ खेलना है तो ये है आपके पास ऑप्शन। जो अगर आपको थोड़ा सा रिस्क लेना है, थोड़ा स्टॉक्स की इक्विटी की तरफ जाना है, तो वहां पे आपके पास ETFs का ऑप्शन आया था। ETFs बेसिकली ना, जैसे मैंने आपको बताया, कलेक्शन ऑफ स्टॉक्स होते हैं। मैं पर्सनली भी ETFs में इन्वेस्ट करता हूं। ऐसा इसलिए क्योंकि आ, मैं तुम्हें ना कुछ ETFs के बारे में बताया हूँ, जैसे कि एक ETF है जिसमें मैं पर्सनली भी इन्वेस्ट करता हूँ, वो है S and P five hundred index का ETF। अब मैं स्पेसिफिक कोई ETF का नाम नहीं लूंगा, मैं नहीं चाहता कि तुम आ, वो आ, मेरी जो मतलब स्टॉक्स है ना वो तुम जाके माइंडलेसली खरीद लो, तो मैं अपने स्टॉक्स यहाँ पे मेंशन नहीं करने वाला, अपना पोर्टफोलियो यहाँ पे मैं इस वीडियो में नहीं बताने वाला। लेकिन अगर तुम्हें मेरा पोर्टफोलियो देखना है, तुम तुम्हें पता लगाना है कि मैं कौन से स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता हूं, तो मुझे Instagram पे मैसेज करो, यहाँ पे मेरी Instagram आईडी आ रही होगी। और हाँ, Instagram पे मैं आई मे बी मैं तुम्हें अपना पोर्टफोलियो का स्क्रीनशॉट भेज दूं, ठीक है। तो मुझे Instagram पे फॉलो करना मत भूलना, और मैं सारी क्वेरीज के रिप्लाई करता हूँ Instagram पे। तो if, if you have any questions you can Reach me out on Instagram. तो एक ईटीएफ जिसमें मैं इन्वेस्ट करता हूँ वो है S N P five hundred। तो S and P five hundred basically क्या है कि यूएस की टॉप 500 कंपनीज हैं, ठीक है। तो इसमें आपकी एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, टेस्ला, इस टाइप की कंपनीज आ जाती हैं, ठीक है। जो भी टॉप 500 कंपनीज उस टाइम पे चल रही होंगी वो इस ईटीएफ्स में है, ठीक है। तो ये थोड़ा लो रिस्क रहता है क्योंकि इसमें सारी टॉप की कंपनीज है, सारी बड़ी कंपनीज है, और साथ में क्योंकि 500 अलग अलग कंपनीज में आपके पैसे इन्वेस्ट होते हैं, अगर आपने सौ डॉलर डाले तो वो सौ डॉलर 500 अलग अलग कंपनीज में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, तो इसलिए काफी सेफ भी रहता है क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि आपने एक स्टॉक में पैसे डाले और वो स्टॉक डूब गया फिर वो कंपनी डूब गई, क्योंकि यहाँ पे 500 अलग अलग कंपनीज हैं और सारी कंपनी तो डूबेंगी नहीं, ठीक है। कोई प्रॉफिट में आती है, कोई लॉस में आती है, तो आपका जो रिटर्न है ना वो एवरेज आउट हो जाता है। इसलिए मैं ईटीएफ्स में इन्वेस्ट करता हूँ। इसके अलावा भी दो तीन ईटीएफ्स है जिसमें मैं इन्वेस्ट करता हूँ, जैसे कि मैंने बताया Instagram पे मैसेज करो, मे बी मैं तुम्हें अपना पोर्टफोलियो सेंड कर दूं, लेकिन यहाँ पे मैं मेंशन नहीं करूंगा। एक तुम्हें और एग्जांपल देता हूं मैं ईटीएफ का, नैस्डैक 100। ये थोड़ा रिस्कियर साइड पे आ जाता है क्योंकि S and P 500 में 500 स्टॉक्स थे, नैस्डैक 100 में 100 स्टॉक्स होते हैं और होते भी टॉप टेक कंपनीज के स्टॉक्स हैं जो कि थोड़े ज्यादा वॉलेटाइल होते हैं, ठीक है। तो लेकिन इसकी ग्रोथ भी फिर ज्यादा तुम्हें मिल सकती है, रिटर्न भी ज्यादा है, रिस्क भी ज्यादा है, ठीक है। तो नैस्डैक 100 भी तुम जाके चेकआउट कर सकते हो। ये मैं तुम्हें रिसर्च के लिए बता रहा हूँ ताकि तुम खुद भी इस वीडियो को देखने के बाद कुछ सर्च करो, ठीक है। तो इसके बारे में तुम सर्च कर सकते हो। अब ये तो हो गए भाई हमारे ईटीएफ्स। जिन लोगों को थोड़ा सा और रिस्क लेना है तो तुम स्टॉक्स की तरफ जा सकते हो, ठीक है। अगर तुम कैनेडियन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हो, जैसे कि टेलस हो गया, टीडी बैंक हो गया, तो तुम उनमें इन्वेस्ट कर सकते हो। अगर तुम्हें यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना है तो वहां पे एक तुम्हें जो है प्रॉब्लम आती है, वो ये है कि तुम क्योंकि Canada में हो और यूएस स्टॉक्स जो है आप यूएसडी में खरीदते हो, ठीक है, यूएस डॉलर्स में खरीदते हो, तो आपको अपनी करेंसी जो है यूएस डॉलर्स में कन्वर्ट करवानी पड़ेगी, ठीक है। तो अगर मेरे पास 100 कैनेडियन डॉलर है और कोई स्टॉक है जो कि 50 यूएस डॉलर का है, मुझे अगर वो स्टॉक खरीदना है तो पहले मुझे अपने कैनेडियन डॉलर्स यूएस डॉलर में कन्वर्ट कराने पड़ेंगे और उसकी कन्वर्जन फीस भी होती है, ठीक है। जैसे कि Wealthsimple में जो फीस है वो है 1.5% जब आप कन्वर्ट कराते हो Canadian dollars to US dollars. उसके बाद जब आप बेचोगे तब भी आप कन्वर्ट करोगे यूएस डॉलर्स टू वापस कैनेडियन डॉलर्स, उस टाइम पे भी आपका डेढ़ डेढ़ परसेंट लगेगा, तो तीन परसेंट की तो आपकी फीस ही चली जाएगी। इसलिए मैं क्या करता हूं, मैं वो ईटीएफ्स खरीदता हूं जो कि Canada बेस्ड है, ठीक है, और वो मेरी तरफ से यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। तो मुझे फीस जो है काफी कम देनी पड़ती है। अब ये मैं तुम्हें एक हैक बता दिया, काफी लोगों को ये भी नहीं पता, काफी लोग जो है सीधा यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं जो कि ज्यादा चार्ज चार्ज उनको देना पड़ता है। मैं ईटीएफ्स में इन्वेस्ट करता हूँ जो कि Canada के हैं, ठीक है। मुझे मैं कैनेडियन डॉलर्स में ईटीएफ्स परचेज करता हूँ, वो ईटीएफ्स मेरी तरफ से यूएस स्टॉक्स परचेज करते हैं, ठीक है। तो ये मैं तुम्हें एक हैक बता दिया, ठीक है। अब स्टॉक्स के बाद आ जाता है भाई हमारा क्रिप्टो। क्रिप्टो की मुझे ज्यादा नॉलेज नहीं है, ऑल्दो मुझे नॉलेज ज्यादा स्टॉक्स की भी नहीं है, क्योंकि मैंने मेनली अपना मेरा पूरा पोर्टफोलियो ईटीएफ्स और थोड़ा सा क्रिप्टो में बना है, ठीक है। तो क्रिप्टो में जो है काफी ज्यादा हाई रिस्क है, इसके बारे में मेरे पास ज्यादा नॉलेज तो है नहीं, तो मैं तुम्हें यही कह सकता हूं कि Wealthsimple जैसे प्लेटफॉर्म पे तुम क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर सकते हो, और भी काफी सारे बाइनेंस जैसे प्लेटफॉर्म है जहां पे तुम क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लेकिन उसके बारे में मैं कुछ कहना नहीं चाहता क्योंकि मुझे खुद भी इतनी नॉलेज नहीं है, but you have an option for that, ठीक है। अगर तुम्हें थोड़ा हाई रिस्क लेना है, तुम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना तो तुम कर सकते हो। मैंने भी थोड़ा बहुत अपना जो है अराउंड चार पाँच परसेंट जो है अपने पूरे पोर्टफोलियो का क्रिप्टो में डाला हुआ है। ऑल्दो मुझे काफी इंसेनली हाई रिटर्न आए, I got like four hundred percent return in just one month, ठीक है। लेकिन उससे इन्फ्लुएंस नहीं होना, मैंने पंद्रह बीस डॉलर डाले थे उस टाइम पे, वो पचास साठ या पता नहीं कितने डॉलर हो गए, चार सौ कुछ परसेंट रिटर्न आ गया। तो लेकिन उससे इन्फ्लुएंस नहीं होना कि मैं और पैसे स्टॉक्स में डाल दूं, क्योंकि मुझे पता है कि वो हाई रिस्क है, हाई रिवॉर्ड है। अगर हाई रिवॉर्ड आया तो फ्यूचर में हाई रिस्क भी आ सकता है, ठीक है। तो यही थी यार कुछ ऑप्शंस। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि डेप्ट है, बॉन्ड्स, अपना जी आई सीज हो गई, लेकिन उनको मैं इस वीडियो में कवर नहीं करूंगा क्योंकि मुझे ज़्यादा उसकी नॉलेज भी नहीं है और मैंने खुद इसमें पर्सनली इन्वेस्ट नहीं करा, लेकिन वो भी आपके पास ऑप्शन है, ठीक है। जी आई सीज जो होता है सबसे सेफेस्ट है, ठीक है, लेकिन उसमें आपको इंटरेस्ट रेट काफ़ी कम मिलता है, इसलिए मैंने उसको मेंशन नहीं करा क्योंकि I don't think कि इतना ज़्यादा you know बढ़िया ऑप्शन है। इसके अलावा बॉन्ड्स में आप जा सकते हो, उसमें भी इंटरेस्ट रेट आपको काफ़ी कम मिलता है, रिटर्न काफ़ी कम मिलता है, लेकिन वो भी थोड़ा सेफर साइड पे आ जाता है। आपको डेप्ट फंड्स या फिर रीट्स होती हैं उसमें भी आप जा सकते हो, लेकिन इसमें काफ़ी सारी चीजें जो कि मैं डिस्कस कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अब बात करते हैं टैक्स कैसे बचा सकते हो आप अगर आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर रहे हो तो। अब इसमें भी काफी सारी कॉम्प्लिकेशंस है, काफी सारे ऑप्शन है अलग अलग टैक्स बचाने के लिए, लेकिन मैं एक सिंपल एक सीधी बात करूंगा, जिनको इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करनी है तुम ये चीज कर लो और उसके बाद जो है तुम आगे और रीड कर सकते हो, खुद सीख सकते हो, ठीक है। एक अकाउंट होता है टैक्स फ्री सेविंग्स अकाउंट, ये सिर्फ उनके लिए जो कि Canada में रहते हैं, कैनेडियन रेजिडेंट्स के लिए, ठीक है। टैक्स फ्री सेविंग्स अकाउंट, जब तुम कोई ऐप डाउनलोड करोगे ना इन्वेस्टमेंट का, जैसे कि Wealthsimple, Wealthsimple के अंदर तुम्हें पूछेगा कि तुम्हें कौन सा अकाउंट ओपन करना है, तो तुम वहां पे टैक्स फ्री सेविंग अकाउंट का भी तुम्हारे पास ऑप्शन होगा, वो तुम ओपन कर सकते हो। इसके अंदर तुम्हें बेनिफिट ये मिलता है कि अगर तुमने फॉर एग्जाम्पल हजार डॉलर इन्वेस्ट करे, ठीक है, किसी स्टॉक में, और वो स्टॉक एक साल बाद हो गया बारह सौ डॉलर का, तो तुम्हारे जो एक्स्ट्रा दो सौ डॉलर का जो प्रॉफिट आया ना, अगर हम नॉर्मल केस सिनेरियो लें, क्योंकि तुम्हें टैक्सेस तो देखो देने पड़ते हैं गवर्नमेंट को, वो तो तुम्हें वेट मतलब you know उसको तो वो तो कंपलसरी है, देने ही पड़ते हैं। तो वो दो सौ डॉलर में से तुम्हें जो है जो भी तुम्हारी इनकम होगी, ठीक है, जिस भी ब्रैकेट में तुम आते हो उसके हिसाब से तुम्हारे टैक्सेस तुम्हें देने पड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं ट्वेंटी परसेंट टैक्स ब्रैकेट में आता हूँ, ठीक है, तो मुझे अपनी टू हंड्रेड डॉलर्स के प्रॉफिट पे ट्वेंटी परसेंट ये मान के चलते हैं, मैं ये you know real case scenario नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि दो सौ डॉलर के प्रॉफिट पे फॉर एग्जाम्पल मुझे बीस परसेंट टैक्स देना पड़ा, तो वो मेरे चालीस डॉलर हो गए, चालीस डॉलर सीधा गवर्नमेंट को गए। और अगर तुम हाई इनकम इंडिविजुअल हो, जहाँ की जहाँ पे अभी, क्योंकि मैं तो एंट्री लेवल जॉब कर रहा हूँ, अगर मेरी जॉब ज़्यादा बढ़िया तो वो टैक्स ब्रैकेट थर्टी फोर्टी परसेंट या फोर्टी फाइव परसेंट पे भी जा सकता है, ठीक है। तो तुम खुद सोच लो कि तुम्हें कितना बड़ा पोर्शन जो है अपनी प्रॉफिट का टैक्सेस में देना पड़ेगा। लेकिन अगर तुम ये tax free savings account open करते हो और इसके अंदर कोई स्टॉक या ईटीएफ है, कोई भी एसेट परचेज करते हो ना, उस पर जितना भी तुम्हें प्रॉफिट होता है उस प्रॉफिट पे तुम्हें जीरो टैक्स देना है, नो टैक्सेस एट ऑल, ठीक है। तो तुम एंड में टैक्सेस काफी बचा लेते हो। मैंने अपना पूरा पोर्टफोलियो अभी तक टैक्स फ्री सेविंग्स अकाउंट के अंदर रखा हुआ है। एक चीज इसमें है कि इसमें आप तुम क्रिप्टो नहीं खरीद सकते, ठीक है। इसके अलावा भी काफी सारी नहीं नो कुछ लिमिटेशंस हैं, जैसे कि आप साल में सिर्फ छह सात हजार कुछ की लिमिट होती है, ठीक है। मैं ज्यादा डिटेल में जाऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, मैं पॉडकास्ट कर सकता हूँ पूरी एक डेढ़ घंटे की इस टॉपिक के ऊपर। फ्यूचर में कभी करेंगे, मुझे कमेंट्स में लिख के बताना कि अगर तुम्हें इन्वेस्टमेंट्स के रिलेटेड कोई एक डेढ़ घंटे की दो घंटे की वीडियो चाहिए, जो कि मेरे पास बहुत सारी चीजें मैंने क्योंकि पिछले दो साल में बहुत कुछ सीखा है जो कि मैं शेयर कर सकता हूँ, ठीक है। तो टैक्स फ्री सेविंग्स अकाउंट में जो है पाँच छः हज़ार या सात हज़ार डॉलर की लिमिट होती है, डिपेंड्स ऑन योर एज। अगर तुम अट्ठारह साल की हो तो तुम्हारी जो है लिमिट जो है अभी बिल्कुल स्टार्ट ही हुई है। कोई बंदा अगर तीस साल का तो उसकी काफ़ी ज़्यादा लिमिट होगी। तो हर साल जो है तुम्हें एक एक्स्ट्रा कुछ लिमिट मिलती है, जैसे कि इस साल सात हज़ार मिल गए, अगले साल मान लो साढ़े छः हज़ार या फिर सात हज़ार ही मिले, ठीक है। तो हर साल लिमिट बढ़ती है, तो तुम उस हिसाब से इन्वेस्ट कर सकते हो। इसके अलावा मैं टीएफएसए के अंदर ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं डिस्क्रिप्शन में ना ऑफिशियल जो कैनेडियन वेबसाइट है ना वहां का टीएफएसए का आर्टिकल मेंशन कर दूंगा, जहां पे तुम टीएफएसए के बारे में हर चीज पढ़ सकते हो। इसके अलावा और भी काफी सारे इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स होते हैं टीएफएसए जैसे जैसे आरआरएसपी हो गया, एफएचएसए हो गया, आरईएसपी हो गया, आरडीएसपी हो गया, उसके बारे में भी तुम रिसर्च करो तो काफी अच्छा रहेगा, ठीक है। ये एक वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूँ जिनको बिल्कुल स्टार्ट करना था, मैंने स्टार्ट तो तुम्हें करा दिया, ठीक है। Wealthsimple पे अकाउंट ओपन करो, नियो बैंक पे अकाउंट ओपन करो, ये तो मैं तुम्हें टास्क दे रहा हूँ, ऑल्दो स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मुझे कोई पैसे नहीं मिल रहे, ठीक है, लेकिन मैं तब भी तुम्हें बता रहा हूँ कि इस टाइप से तुम एक्शन ले सकते हो। अकाउंट ओपन करो, दस बीस या पचास डॉलर डालो और किसी एक स्टॉक या ईटीएफ में डालो, ताकि एटलीस्ट तुम्हारा इंटरेस्ट बने रहे उसमें कि भाई मैंने पैसे डाले तो मैं उसको ट्रैक कर रहा हूँ, उसके बारे में चीजें पढ़ रहा हूँ, ठीक है। तो वहां से मेरा इंटरेस्ट बनना शुरू हुआ था, क्योंकि जब मैंने अपने एक्चुअली थोड़े बहुत पैसे इन्वेस्ट करने शुरू करे थे, क्योंकि चाहे पंद्रह बीस डॉलर ही हो, लेकिन एटलीस्ट जब तुम ऊपर नीचे जाते हुए देखते हो ना उन पैसों को, तो तुम्हें मतलब you know अंदर से एक मजा सा आता है, ठीक है। तो मेरे साथ भी वही होता था। तो ऐसा ही है भाई, टैक्सेस सेव करने का बता दिया, कैसे इन्वेस्टिंग स्टार्ट करनी है वो बता दिया, टैक्स फ्री सेविंग्स अकाउंट के बारे में तो मैंने एक इन्फो दे दिया, इंट्रोडक्शन दे दिया, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई भी क्वेश्चन है, कुछ भी पूछना है तो तुम मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। मैंने काफी सारी और इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाई हुई हैं Canada के बारे में कि Canada में अगर तुम नए नए हो, नए नए Canada आए हो या फिर तुम एक रिज्यूमे बनाना है तो उसके ऊपर एक मैंने एक वीडियो बनाई है, वो जाके चेकआउट कर सकते हो। मेरी सेकंड वीडियो थी a life of an international student in Canada, वो भी यहीं पे आ रही होगी, वो भी जाके चेकआउट कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस वीडियो में बस इतना ही। This was Samarjeet signing off.